आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ milk powder की रेसिपी। milk powder से बनी हुई बहुत सारी आपने डेजर्ट्स देखी होंगी, बहुत सारी चीज़ें देखी होंगी, पर milk powder कैसे बनाते हैं ये आपने बिल्कुल नहीं देखा होगा। तो दूध से किस तरह से milk powder हम घर पे बना सकते हैं बहुत ही आसान तरीके से, और एक लीटर दूध में करीब आपका आधा किलो milk powder बन जाएगा। बहुत ही आसान तरीके से किस तरह से बनाते हैं, बिल्कुल जैसे मार्केट का आप ख़रीद के लेकर आते हैं सेम उसी तरह का बनेगा, कोई फ़र्क नहीं होगा देखने में भी और खाने में भी। तो आइए बनाना शुरू करते हैं।
हाय फ्रेंड्स, मैं गीता वर्मा geetakinnu.com में आपका बहुत बहुत स्वागत करती हूँ। आज मैं फिर से एक नया वीडियो लेकर आई हूँ और उम्मीद करती हूँ आपको ये वीडियो पसंद आएगा। तो अगर वीडियो पसंद आता है तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, साथ ही बेल आइकन दिया होगा उसे भी प्रेस कर दीजिए ताकि नोटिफिकेशन बेल ऑन हो जाए और जैसे ही मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूँ आप मेरी कोई भी वीडियो मिस ना कर पाए। तो आइए वीडियो शुरू करते हैं।
तो milk powder बनाने के लिए हमें चाहिए एक लीटर दूध। हमें कौन सा दूध चाहिए? यहाँ पे मैंने फुल क्रीम से भी बढ़िया वाला दूध लिया है, इसे प्रीमियम बोलते हैं। तो यहाँ पे मैंने प्रीमियम दूध लिया है मदर डेयरी का एक लीटर। इसमें बहुत ज़्यादा मलाई होती है, जितना ज़्यादा आप गाढ़ा दूध लेंगे उतना ही ज़्यादा आपका milk powder बनेगा। तो यहाँ पे मैंने दूध को कढ़ाई में ट्रांसफ़र कर लिया है और इसे हम बॉईल कर लेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दूध हमारा बॉयल हो गया है। अब हम गैस को मीडियम पे कर देंगे ताकि हमारा दूध निकले नहीं, और इसे लगातार चलाते हुए हमें गाढ़ा करना है जब तक ये बिल्कुल सूख ना जाए, बिल्कुल जैसे कि रबड़ी होती है कुछ इस तरह की इसकी कंसिस्टेंसी हो जानी चाहिए। और जब इसे आप चलाएंगे तो जितनी भी साइड में मलाई लगेगी वो जो मलाई है वो आपको दूध में मिलाते जाना है और दूध को चलाते जाना है ताकि दूध नीचे से बिल्कुल भी लगे ना। धीरे धीरे आप देखेंगे दूध कुछ इस तरह से गाढ़ा होना शुरू हो जाएगा। इसे अभी हमें और पकाना है ताकि इसका जितना भी मॉइस्चर है वो सारा निकल जाए, सूख जाए और हमें एक गाढ़ा दूध मिल जाए। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं दूध बिल्कुल गाढ़ा हो गया है, कुछ जिस तरह से रबड़ी होती है उस तरह से हो चुका है। और इस तरह से जो भी साइड में मलाई लगी हुई है वो सारी हम निकाल लेंगे और इस तरह की हमें कंसिस्टेंसी चाहिए। अब हम गैस बंद कर देंगे, इससे ज़्यादा हमें गाढ़ा दूध नहीं करना है, बस इस तरह से ये गाढ़ा हो चुका है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे प्लेट लेंगे, इस तरह से बड़ी-बड़ी आप प्लेटें ले सकते हैं और उसके अंदर इस रबड़ी को हम फैला देंगे। ये जो हमने मिक्सचर तैयार किया है, रबड़ी तैयार की है, इसे हमें इस तरह से थाली में फैलाना है, इसे हमें सुखाना है। और जितना ज़्यादा आप इसे पतला फैलाएंगे उतनी जल्दी ये सूखेगा, अगर मोटा रखेंगे तो उतना ज़्यादा टाइम लगेगा। तो इस तरह से दो से तीन थालियों में हम फैला देंगे इसे इस तरह से पतला पतला और इसे सूखने के लिए रख देंगे। तो आप चाहे तो इसे धूप में सुखा लें या फिर अगर धूप नहीं आती है तो पंखे में सुखा सकते हैं, हवा में सुखा सकते हैं। तो इस तरह से बिल्कुल पतला पतला फैलाइए और अगर मोटा होगा तो जल्दी से ये सूखेगा नहीं।
तो यहाँ पे मैंने इसे तीन थालियों में इस तरह से पतला पतला फैला लिया है बिल्कुल, और इसे मैंने पंखे में ही सुखाया है। और ये देखिए पंखे में सूखने के बाद ये कुछ इस तरह से हो गया है। अब हम क्या करेंगे, इस तरह से इसे निकाल लेंगे। तो ये देखिए काफ़ी हद तक सूख चुका है, पर अभी ये पूरा नहीं सूखा है क्योंकि एक साइड से ये अभी थोड़ा सा गीला है, तो इसे हमें अभी और सुखाना है। और आप देख सकते हैं कितनी आसानी से निकल जा रहा है। मैं इसलिए निकाल रही हूँ इसे ताकि ये दूसरी साइड से भी अच्छे से सूख जाए। इस तरह से अगर हम नहीं निकालेंगे तो ये ऊपर से सूख जाएगा, अंदर से गीला रहेगा। तो इस तरह से जितनी भी थालियों में आपने फैलाया है, सूखने के बाद इस तरह से इसे निकाल लें और पलट दें। तो यहाँ पे ये देखिए इस तरह से मैंने इसे निकाल लिया है, बहुत ही आसान तरीके से निकल जाता है। और इसे मैं फिर से फैला दूंगी, आप चाहे तो धूप में फैलाएं चाहे पंखे में। तो बस इसे हमें एक्चुअली सुखाना है। और इस तरह से ये देखिए कितनी आसानी से निकल रहा है और काफ़ी सारा आपका milk powder तैयार हो जाता है एक लीटर दूध में। आप इतना महंगा मार्केट से ख़रीद के लेकर आते हैं, तो अब आप घर पे बना सकते हैं, बहुत ही इजी तरीका है। तो ये देखिए इस तरह से मैंने ये भी इसे भी पलट दिया है। तो जितनी भी थालियों में आपने फैलाया है, और ये मैंने पतला फैलाया था इसलिए ये जल्दी सूख गया। अगर आप इसे मोटा फैलाएंगे तो ये उतना ज़्यादा टाइम लेगा सूखने में। तो ये देखिए कितनी आसानी से ये निकल रहा है और एक तरफ से काफ़ी हद तक सूख चुका है, दूसरी साइड से भी हम इसे अच्छे से सुखा लेंगे। और इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं होना चाहिए, अगर मॉइस्चर होगा तो जब आप इसे स्टोर करेंगे तो ये बहुत जल्दी ख़राब हो जाएगा। तो जितना अच्छे से ये सूखेगा उतना ज़्यादा ये चलेगा, उतने ज़्यादा दिन तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं। तो यहाँ पे ये देखिए मैंने इसे काफ़ी अच्छे से सुखा लिया है, बहुत अच्छे से ये ड्राई हो चुका है, इसमें बिल्कुल भी मॉइस्चर नहीं है। अब इसे हमें ग्राइंड करना है मिक्सी में। तो यहाँ पे मैंने मिक्सी का जार लिया है, इसके अंदर मैं ये सारा जो हमने ये दूध से तैयार किया है ये हम सारा इसमें ऐड कर देंगे। तो यहाँ पे मैंने सारा ऐड कर दिया है। अब इसके अंदर मैं चीनी ऐड करूँगी क्योंकि जो milk powder मार्केट में मिलता है वो मीठा होता है। तो यहाँ पे मैंने हाफ कप चीनी ली है। आप चाहे तो फीका भी रख सकते हैं, चीनी कम भी डाल सकते हैं, ज़्यादा भी डाल सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने इसे अच्छे से ग्राइंड कर लिया है, बिल्कुल बारीक ग्राइंड करना है। ये देखिए कुछ इस तरह से ये हमारा milk powder तैयार हो गया है। अभी इसमें कुछ आपको मोटे-मोटे दाने हो सकता है चीनी के नज़र आए, तो इसे हम छान लेंगे। तो ये देखिए कुछ इस तरह से मैंने इसे छान लिया है। और जब आप इसकी कोई डिज़र्ट बनाएंगे तो आपको इसमें अलग से चीनी डालने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है क्योंकि काफ़ी मीठा है। अगर कम लगे चीनी आपको तो आप ऐड कर सकते हैं, वरना इसमें काफ़ी चीनी है तो आपको चीनी अलग से ऐड करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो इसलिए मैं इसमें थोड़ी चीनी ज़्यादा डालती हूँ कि ताकि मुझे अलग से बिल्कुल भी डालने की ज़रूरत ना पड़े। और इस तरह से हम इसे छान लेंगे तो जितने भी मोटे टुकड़े हैं वो सारे ऊपर रह जाएंगे और बारीक पाउडर नीचे आ जाएगा।
तो इस तरह से हम ये सारा पाउडर छान लेंगे और जितना भी मोटा बचेगा उसे हम दोबारा से ग्राइंड कर लेंगे। तो इसे बिल्कुल बारीक पीसना है, जितना बारीक पीसेंगे उतने अच्छे से ये छन जाएगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं ये हमारा milk powder बिल्कुल बाज़ार जैसा जैसा आप ख़रीद कर लाते हैं बाज़ार से वैसा रेडी हो गया है और ये मुझे आधा किलो से भी ज़्यादा लग रहा है। तो इस तरह से आप घर पे अब milk powder तैयार कर पाएंगे। जब भी आपको कोई डेजर्ट बनाना हो फटाफट बना सकते हैं। मेरे चैनल पे बहुत सारी milk powder डेजर्ट की रेसिपीज़ हैं, तो आप वो भी ट्राई कर सकते हैं। और मैं लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूंगी कि किस तरह से आप milk powder से बहुत सारे डेजर्ट्स बना सकते हैं। तो ये देखिए कितना बढ़िया हमारा milk powder तैयार हो गया है। आप इसे महीनों तक स्टोर करके रख सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होने वाला है। तो छः महीने तक आप इसे स्टोर करके रख सकते हैं एयर टाइट कंटेनर में। तो वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन क्लिक करें, चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा फ्रेंड्स के साथ, फैमिली के साथ।